हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल restaurant style paneer lababdar की रेसिपी। पनीर लबाबदार जिसका नाम लेते ही मुंह में पानी आ जाता है। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी रेस्टोरेंट जैसा पनीर लबाबदार बनाने की ऐसी सीक्रेट रेसिपी जो कि बड़े-बड़े शेफ़ यूज़ करते हैं। ऐसी ऐसी ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि आपका जो पनीर लबाबदार है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगा और हमेशा आप इसे घर में बनाना पसंद करेंगे, रेस्टोरेंट जाना तो भूल ही जाएंगे। तो आइए दिखाती हूँ कि क्या सीक्रेट्स वो अपनाते हैं इसको बनाने में। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं और बनाते हैं ये पनीर लबाबदार।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख ली है जिसमें मैं एक टेबलस्पून ऑयल डालूंगी। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून जीरा, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन तेज़पत्ता, साथ ही एक हरी इलायची और एक बड़ी इलायची, कुछ काली मिर्च के दाने, तीन से चार लौंग। अब इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने छोटा-छोटा काट लिया है, इसे भी फ्राई कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। दो बड़े साइज़ की प्याज मैंने रफली चॉप की हुई है, ये ऐड कर देंगे और इसे हमें हल्का सा पकाना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि बाद में भी हमें नमक ऐड करना पड़ेगा। नमक ऐड करने से प्याज जल्दी पक जाती है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ पाँच से छः लाल टमाटर जिन्हें मैंने रफली चॉप किया हुआ है। इसमें टमाटर ज़्यादा जाता है तभी इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही लाजवाब आता है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी एक टेबलस्पून मगज़ जिसे खरबूजे के बीज भी बोला जाता है, साथ ही दस से बारह काजू। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हमें पाँच मिनट के लिए पकाना है जब तक कि हमारे टमाटर सॉफ्ट ना हो जाएं। तो इसे मैं ढक कर पाँच मिनट के लिए पका लेती हूँ। तब तक हम यहाँ पे पनीर कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो पनीर लिया है। इस तरह से बड़े-बड़े पीसेस हमें कट करने हैं।
तो ये जो पनीर है, इतना पनीर मैं बचा के अलग रख लेती हूँ, उसका हमें कुछ और इस्तेमाल करना है और बाकी के पनीर को मैं इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में काट लेती हूँ। तो बहुत छोटे टुकड़े नहीं काटने हैं, बड़े टुकड़े देखने में अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने पनीर काट लिया है, पनीर के क्यूब्स कट कर लिए हैं, इन्हें मैं निकाल के साइड में रख देती हूँ। अब ये जो पनीर मैंने बचा के रखा था उसे हमें ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे मैं इसे मिक्सी के जार में डाल देती हूँ इस तरह से मसल कर। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ। और ये एक सीक्रेट ट्रिक है जो आज तक किसी ने नहीं बताई होगी आपको किसी भी Restaurant Style paneer ki sabji को गाढ़ा करने की। तो ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया। इस तरह का पतला पेस्ट आपको तैयार करना है। अब यहाँ पे हम ये चेक कर लेते हैं मसाला। तो यहाँ पे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके आपको इसका पेस्ट तैयार करना है। फ़िलहाल मैं इसे गर्म में पीस रही हूँ, आप इसे ठंडा करके पीसिएगा। तो मैं इसे डाल लेती हूँ इस मिक्सी के जार में। बहुत लोग बिगनर्स होते हैं, अगर वो गरम गरम पीसने की कोशिश करेंगे तो ये जल भी सकते हैं। मुझे प्रैक्टिस है इसलिए मैं इसे गरम में पीस रही हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसे मैं बिल्कुल बारीक पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने बारीक पेस्ट तैयार कर लिया है। इस इसे हम छान लेंगे क्योंकि हमें एकदम स्मूथ ग्रेवी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी रेशे वगैरह नहीं होने चाहिए। तो इसे इस तरह से मोटी छन्नी से छान लेंगे। तो नीचे देखिए, आप देख सकते हैं नीचे एकदम स्मूथ पेस्ट निकल रहा है। ऊपर जो है वो मोटा मोटा पार्ट जो रह जाता है, रेशे रह जाते हैं, वो सारे इस तरह से निकल जाएंगे। ये देखिए जो ये बच गया है ना, इसे हमें निकाल देना है। अब यहाँ पे मैंने फिर से कढ़ाई रखी है और इसमें मैं दो से तीन टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ और साथ ही मैं दो बड़े चम्मच यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसकी जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल गर्म हो जाए, इसमें हींग ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। एक टेबल स्पून यहाँ पे मैंने देगी मिर्च डाली है और गैस एकदम लो पे है। जैसे हम देगी मिर्च डालेंगे फटाफट से इस मसाले को डाल देंगे, नहीं तो हमारी जो लाल मिर्च है वो जल जाएगी। फटाफट से इस काम को करें। तो यहाँ पे ये मसाला मैंने डाल दिया है और जो बाउल में लगा था उसमें भी पानी डाल के मैं इसमें डाल दूँगी। वो हम बिल्कुल भी मसाले को वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये भी मैं ऐड कर देती हूँ। अब इस मसाले को हमें फिर से भूनना है और तब तक भूनना है जब तक कि इसका जो पानी है वो पूरा सूख ना जाए अच्छे से। अब मैं इसके अंदर नमक ऐड कर दूंगी। नमक हमने पहले भी ऐड किया था इसलिए बहुत ध्यान से ऐड करिएगा। साथ ही हम ये पनीर वाला पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। इससे जो हमारी ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा रिच और क्रीमी बनेगी।
अब मैंने गैस को हाई पे कर दिया है और इसे पकाते रहेंगे जब तक कि फिर से तेल नज़र ना आने लगे। तो काफ़ी अच्छा उबाल आ रहा है धीरे धीरे इसका पानी सूखता जाएगा, मसाले जो है, मसाला जो है वो गाढ़ा होता जाएगा। तो इस तरह से पकने देते हैं और साथ ही मैं यहाँ पर टेस्ट के लिए डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच टमाटो केचप। इससे जो सब्ज़ी है उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, हल्की सी मिठास आएगी और बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा जैसे कि रेस्टोरेंट में आता है। एक टीस्पून गरम मसाला मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और हाई फ्लेम पे मसाले को भूनती जा रही हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं तेल फिर से नज़र आने लग गया है। अब मैं इसमें डालूँगी ये कसूरी मेथी, जिसे दोनों हाथों से मसल कर इस तरह से डालेंगे। और आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छे से भुन गया है, इस पर काफ़ी अच्छा तेल नज़र आने लगा है। अब मैंने इसमें आधा गिलास पानी ऐड किया है, क्योंकि जो इसकी ग्रेवी होती है, गाढ़ी होती है, बहुत पतली नहीं रखनी है। पानी ऐड करने के बाद इसे फिर से पकने देंगे बॉयल आने तक। तो इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें फ़्रेश क्रीम ऐड करूँगी। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने फ़्रेश क्रीम ऐड करी है। आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो मलाई भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ये पनीर के क्यूब्स ऐड कर दूँगी और इसे हमें पाँच से सात मिनट और पकाना है और इसके बाद हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो इसे पकने देते हैं, इसे मैं ढक देती हूँ और ढक के इसे हम पाँच मिनट पका लेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी में काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया है। अब इस गैस को मैं बंद कर देती हूँ और इसे मैं फिर से ढककर छोड़ दूँगी कम से कम पाँच मिनट के लिए। हमेशा सब्ज़ी को पाँच मिनट ढककर छोड़ें, उससे क्या होता है, सब्ज़ी के ऊपर तेल वापस आ जाता है, जिससे कि सब्ज़ी का कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है और देखने में बहुत अच्छा लगता है। अब इसे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए इसकी ग्रेवी देख सकते हैं कितनी रिच और क्रीमी बनी है। टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और मेरी गारंटी है रेस्टोरेंट जाना तो भूल ही जाएंगे। जब घर पे इसे एक बार बना लेंगे तो बिल्कुल वैसे ही गार्निश करेंगे जैसे रेस्टोरेंट में मिलती है। तो लग रही है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। एक बार ज़रूर ट्राई करें, लिख के बताएं कैसी लगी और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो।